So hello दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला दोस्तों कि आप यदि Post Office में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं MIS प्लान में, यानी कि Monthly income plan में, तो फिर आपको कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आखिर आप यदि मई महीने में इन्वेस्ट करते हैं MIS प्लान में तो फिर आपको कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। एंड दोस्तों तो साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि इस प्लान में कौन-कौन सा व्यक्ति ओपन कर सकता है दोस्तों एंड कितने सालों के लिए ये प्लान है, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। सो आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच करते हैं तो फिर आपको, आपको पूरा कंप्लीट पता चल जाएगा कि आखिर MIS प्लान में इन्वेस्ट करने से कितना ज़्यादा आपका बेनिफिट होगा। सो दोस्तों एंड आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दो। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे Post Office का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो आपको करना है क्या है, आपको क्लिक करना है national savings monthly income account में। दोस्तों आपको इसमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट में बदलाव आया था दोस्तों वो आया था यहाँ पे एक एक दो हज़ार चौबीस को। और दोस्तों आप यदि अभी Post Office में MIS प्लान में यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो seven point four percent rate of interest मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आप इस अकाउंट यदि ओपन करना चाहते हैं दोस्तों तो फिर आपको मिनिमम अमाउंट दोस्तों एक हज़ार से स्टार्ट करना होगा और maximum investment limit in I N R पंद्रह lakh in single account and I N R पंद्रह लाख इन ज्वाइंट अकाउंट। यानी कि दोस्तों आप यदि Post Office का Monthly income plan में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको एक हज़ार से स्टार्ट करना पड़ेगा, चाहे आप सिंगल व्यक्ति ओपन कर रहे हो चाहे आप जॉइंट व्यक्ति ओपन कर रहे हो, आपको स्टार्ट आपको हज़ार रुपया से इन्वेस्ट करना होगा। और दोस्तों आप मान लीजिए सिंगल व्यक्ति हो और आप यदि इस अकाउंट में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको नौ लाख रुपया तक इस अकाउंट में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जॉइंट। और यदि आप यदि जॉइंट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो फिर आप उस टाइम पंद्रह लाख रुपया इस अकाउंट में इन्वेस्ट कर सकते हो। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ हू कैन ओपन, यानी कि दोस्तों इस अकाउंट को कौन-कौन व्यक्ति ओपन कर सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ए सिंगल अडल्ट, यानी कि दोस्तों आप सिंगल व्यक्ति इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। और दोस्तों जॉइंट अकाउंट यदि आप ओपन करना चाहते हैं तो फिर आप जॉइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, दो या तीन आदमी मिलकर के आप जॉइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों कि आपका घर में यदि कोई बच्चा है दोस्तों और आप उस बच्चे के नाम से यदि इस अकाउंट को चलाना चाहते हैं तो फिर आप उस बच्चे के नाम से भी इस अकाउंट को चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपका बच्चा का एज टेन ईयर्स होना चाहिए, तभी आप अपने बच्चे के नाम से इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों कि आप यदि प्री मैच्योरिटी क्लोज करवाना चाहते हैं तो फिर आप उस टाइम प्री मैच्योरिटी क्लोज भी करा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं no deposit shall be withdrawal before the expire of one years from the date of deposit. दोस्तों आप यदि एक साल के अंदर ही अपने रुपये के प्री मैच्योर क्लोज करा करके अपने रुपये के विड्रॉल करना चाहते हो तो फिर उस कंडीशन में आप विड्रॉल नहीं करा सकते। दोस्तों आपको कम से कम एक साल आपको चलाना होगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं if account is close after one years and before three years from the date of account opening a dedication equal to two percent from the principal principal will be dedicate and remaining amount will be paid. यानी कि दोस्तों आप यदि एक साल से लेकर के तीन साल तक चलाते हैं और उसके बीच में यदि आप अपने अकाउंट को बंद करना चाहते हो तो फिर आपको उस टाइम दो परसेंट का पेनल्टी लगेगा। दो परसेंट आपका प्रिंसिपल अमाउंट से काट करके और आपका रुपया वापस कर देगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है दोस्तों कि आप यदि तीन साल से पहले और पाँच साल के बाद, आप यदि तीन साल से पहले और पाँच साल के बाद यदि आप प्री मैच्योर क्लोज करवाना चाहते हैं तो फिर आपको उस कंडीशन में एक परसेंट का प्रिंसिपल अमाउंट जो आपको काट करके और आपका रुपया वापस कर देगा। सो दोस्तों एंड Post Office का जो ये एम I S plan है दोस्तों वो पूरे पाँच साल का है। आप यदि पूरे पाँच साल चलाते हैं तो फिर आपका एक भी रुपया आपका नहीं कटेगा, आपका जितना रुपया इन्वेस्ट किए हैं आपको उतना रुपया मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड I hope आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो, जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।